हेलो फ्रेंट्स वेलकम बाक दिस जीट सलाल थैंक्स वर सब्सक्राइब दूमा चैनल और थैंक्स वर लव इन सपोर्ट गाइज आज के जो वीडियो है उसका परपर्ज है आपको नैचरल बाडी बिल्डिंग और ड्रक्स के बारे में कुछ बाते बताना बहुत सारी ऐसी ज जिखा और जीत सलाल तो यार अमीरी इनसान है उसके बास तो बहुत पैसा है यह नो सप्लेमेंट्स बहुत अच्छे अफोड कर सकता है और डाइट बहुत अच्छे जिम बहुत अच्छे अफोड कर सकता है और जो भी ऐसे लोग हैं वो बहुत ही रिच होते हैं जो इस तर के confusion में अभी भी जी रही है वो अभी भी उसी एरा में है जो ये सोचते हैं कि भाई या समान चलाना पड़ता है body बनाने के लिए compete करने के लिए तो आज का खास कर जो वीडियो है ना उन लोगों के लिए है और इसी सोच की वज़े से हमारा जो youth है इंडिया का वो कुछ ऐसे रास्ते पर जा रहा है जहां पर बहुत ही short cuts लोग ढूटते और जो guidance मिलती है लोगों से जो ये चीज अचीज अचीव कर चुके है उनसे ये मिलती है कि भई बिना इस चीज के आप कर ही नहीं पाऊँगे possible ही नहीं है मतलब वो एक sign board होता है stop वाला वो दिखा देते तो फिर बच्चे भी विचारे क्या करेंगे जब उनके पास ऐसे examples है ही नहीं natural करने वाले drug free रहने वाले लोग steroid free रहने वाले लोग तो वो भी वही सिखेंगे तो ये चो पूरा vicious circle बना हुआ है इसको दूर करने के लिए आज मैं वीडियो बना रहा हूँ आज की generation की सबसे बड़ी problem ही ये है कि वो lack करते है direction में अरे पैसा सब को कमाना है गाड़ी सब को बनानी है और body building की सब को करनी है लेकिन रास्ता तो ढूड़ लो आप आप ये find out करो ये सवाल अपने आप से पूछो की आपके लिए success के क्या माईने है पैसा अच्छी चीज़े हो ना भी चाहिए गाड़ी, बंगला, fame you know families, relationship आपको अपने success के माईने पता होने जरूरी है हिम्मत रखो मुश्किल रास्ते पे चलने की लेकिन सबसे पहले उस मुश्किल रास्ते को तो ढूड़ लो कि आपके जीवन का वो मुश्किल रास्ता क्या है वो पहाड कौन सा है क्योंकि हर किसी के जीवन में हर किसी की life का जो मुश्किल रास्ता होता है वो अलग होता है हर किसी की life का struggle अगल का path different होता है, आपको वो find out करना पड़ेगा, बिना उसके इतनी महनत, बिना उसके इतनी जानकारी का आप कुछ नहीं कर रहे हैं, बस waste कर रहे हैं, तो दोस्तों आपको अपनी life में एक सही direction टोड़ना बहुत जरूरी है, एक सही path टोड़ना बहुत जरूरी है, और इसल दिखाने का मतलब ये नहीं है कि इनको मैंने train किया है, इसलिए मैं दिखा रहा हूँ, नहीं, इसको मैं इसलिए दिखा रहा हूँ आप लोगों को, क्योंकि एक drug free India mission के एक जीते जाकते सबूत हैं, एक बहुत ही बड़ा example है इस बात का, कि बिना steroid और बिना drug के भी बहुत कुछ अचीव किया जा सकता है, और ये उन लोगों के मुँपे बहुत बड़ा ताला है, जो लोग सामने से तो बोलते हैं, वा जीत भाई, बहुत अच्छा mission है, आपका drug free India, वा, you know, drugs, steroids के खिलाफ आप काम कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात कर रहे हैं, पर पीट पीछे म बहुत बड़ी motivation है, प्लीज ध्यान से देखी गाई इस वीडियो को, और एक बहुत important बात गाईस के इस वीडियो को देखने के बाद मैं ये नहीं चाहता कि आप वीडियो देखें, ताली बजाएं, और वा जीत भाई, वा जीशान भाई करके चले जाएं, नहीं, ऐसा नह प्लीज नोट करिए कि क्या महनत है, क्या hard work आपको करना पड़ता है, कितने sacrifices करने पड़ता है, कितनी महनत करनी पड़ती है अपने goal को पाने के लिए, ये मेरे पास पैसे कम है, या मेरे पास diet afford नहीं कर सकता, supplement के लिए पैसे नहीं है, gym, membership के लिए पैसे नहीं है, ये सब excuses ह होते हैं, आपकी life में जो भी आपके goal है, आप उनको achieve करने के लिए, whatever resources you have in your life, आप वो सारी चीज इस्तमाल कीजिए, अगर कम resources है, कोई problem नहीं, लेकिन कमसे हम इस्तमाल तो कीजिए, महनत तो कीजिए, right, excuses देना बहुत आसान है, please, ये चीज जरूर सीखना आप, ठीक है, चलिए, वीडियो को enjoy कीजिए, and I'll see you soon, bye-bye. के हिसाब से मैं अच्छा नहीं लगता था, बिल्कुल ही, मेरे दोस्त, मेरे फैमिली, मेरे रिलेशन वाले इतनी है, सब कहते थे, कि उस हाइड और उस बोड़ी मैंच नहीं कर रही है, तो बस उसी दिन से मैंने दिमाग में एक जुनूर नहीं किया, कि नहीं, अब कुछ क बस उस वक्त पे अचानक पता नहीं क्या हो, मेरे बेटे ने मुझे कहा कि आपा बोड़ी इसके जिसी बना तो मैं थोड़ा सोच में पढ़िया, कि उस वक्त मेरी बोड़ी काफी हेवी थी, और बहुत मोटा था, मतलब अगली रग रहा था, तो मुझा एक कईसे होगा, प एक नॉर्मल इंसान, एक नॉर्मल रूटीन में बिजनसमें, वही सुबा में शॉप पर जाना, वही रात में आना, कुछ हापनिंग में लाइफ में, तो बस मैंने उस दिन से खान लिया, कि अब मुझे बड़ी बनाना है, पता है, दाएट फॉलो करना कोई आसान बात नह पता है, बात सारे सेक्रिपाइबा, मैं कितनी वार रस्तुरून में जाता हूँ कि फैमिले के साथ हमेशा अपने मील्स कहिरी करता था, कभी दोस्तों के साथ बाहर जा रहा हो तो उन लोग पीजा, बरगर सब खाते, तो कितना डर्द होता था, कितना सेक्रिपाइस किया है और ये तो छोड़ो, विशी ने हरते मेरी एनियो सिनी थी, उसका भी केक मेंने नहीं था डायेट के बारे में ये पताना चाहूंगा के डायेट बहुत इंपोर्टन है, इनसान के लिए एक लाइफ में, एक पिट रहने के लिए, बोडी बिल्डिंग के लिए बहुत ज़रूरी है और ज़रूरी नहीं के जो में डायेट फॉलो करता हूँ, वो सभी लोगो करना है, हर इंसान की एक अलग-अलग गोल्स होते हैं, अलग-अलग सब फैसिलिटीज इंसान को देखनी पड़ती है, तो हर इंसान की डायेट अलग होती है, यू हैब तो फाइंड आउट वाट और गोस्तार हूँ, यू कि आप आओ झाल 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 फिटनेस बहुत इंपोरेंट एक नॉर्मल लाइफ जीने के लिए अगर आप फिट नहीं हो तो कोई चांस ही नहीं है आपको एक फिट होना बहुत जरूरी है आपको बहुत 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 जरूरी है और मेरे लिए फिट होना तो बहुत ही जरूरी था क्योंकि मैं काफी मोटा हो गया था मुझे एक हेल्डी लाइफ जीना था उसलिए फिट होना बहुत जरूरी है मेरे तो मैं जैसे ही कि नॉमल लोग सब लोग करते यूटूब यूटूब खोला गूगल खोला के हाव तू फैट लॉस वक्त पे और मेरे एक्साइस के फॉर्म टेक्निक्स इतने कुछ पर नही पता था तो बस उसी वक्त पे मैंने रात में बेठा गूगल खोला यूटूब खोला और उसमें मैंने बस जिस टाइप किया कि हाव तू पाट लॉस नैचरली तो मैं को कोई भी ऐसा कोई सब्स्टेंस यूज नहीं करना था जिससे मेरी बोडी को हाम लोग लोग कुछ गल जो मेरे जो सर है जिसने मुझे ट्रांसवर्म किया है जिसने मेरी हर एक मील्स हर एक वरकाउट हर एक ट्रेनिंग सब उन्होंने डिजाइन किया है और जो भी ट्रांसवर्मेशन जो हुआ है वो मुझे उन्होंने करके दिया है जितनी भी मेहनत थी हम दोनों की थी साथ में मैंने भी बहुत sacrifice किया है मेरे diet में, मेरे workout में एक एक चीज में पुरी उनसे design की दिजाइन बस उसी वत पे हमने फिर शुरू किया जीज सर ने मेरा सब चीज डिजाइन किया हर चीज हुआ हमारा और उसके बाद मैं जैसी जैसे workout शुरू करने लगा तीन महिने के बाद मुझे मेरी बॉड़ी में काफी changes दिखे लगबग मैंने 8-10 kg कम किया था naturally without losing any muscle only for fat loss फिर उसके बाद जैसी जैसी मैंने goal मेरे achieve करने लगे पिछले महिने एक महिने जैसे मुझे लगा कि हाँ बस अभी आ रहा है उस वक्त जब 6 महिने पहले मेरे बारे में कोई बात नहीं करता था जिम में कोई देखता नहीं था मैं क्या कर रहा हूं क्या नहीं कर रहा हूं बस जैसी जैसी मैं close आया मेरे transformation दिखने लगा मेरे हर चीज श्रेड होने लगी तो लोगों ने मेरे बारे में बाते करना शुरू कर दी अब बाते किस तरह की करना शुरू कर दी जैसा कि अरे इसने तो शायग ड्रग लिया है इतना जल्दी कैसा transformation नहीं कैसा आ गया उनको यह नहीं दिखा कि मैंने कितने sacrifices किया अपनी फैमिली को अपने फ्रेंड्स को अपने लिए सब चीज खाना पीना हर चीज गुर्बानी दिये मैंने हर चीज का sacrifice किया है शे महिने में मेरा दिल जानता है कि मैंने कहिसा hard work किया इस ती ती ते और आज जब मैंने सब चीज अचीज अचीव कर लिया तो लोग मुझे कहतें कि इसने तो steroid लिया होगा इसने ये किया होगा उसने वो किया होगा ये जो फिट होने का जुनून सर पे चाड़ा था ये कभी उत्रा ही नहीं और हमेशा ये ही सोचता था के अगर आप ये वीडियो दिखके थोड़ा भी मोटिवेट हुए हो तो दू कमेंट एंड लाइक तो मुझे पता चले कि आप लोग के क्या थौट से मेरे लिए सो एस अलवेज तो नहीं बल सकते हैं कि ओके बाबाई स्टे फेट से हेल्दी